What is up, what is up guys, मेरा नाम है शिवम और welcome to risk रिस्क रिस्क के बिना इश्क गाइस। एंड आज हम दो मेरे फेवरेट स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं जो ऑफ कोर्स मैं काफ़ी साल से ट्रैक कर रहा हूँ। एंड ये स्टॉक्स गाइस केमिकल इंडस्ट्री में है, पर इनको चूज़ करने का रीज़न थोड़ा सा अलग है। ये दोनों पेंट्स बनाते हैं एंड आप नाम ऑलरेडी आपने गेस नहीं किया है तो नाम है एशियन पेंट्स और बर्जर पेंट्स। रीज़न इसमें हम जा रहे हैं, आपको मालूम है कि इंडिया जैसे जैसे ग्रो हो रहा है, जैसे जैसे इंडिया का पॉपुलेशन बढ़ रहा है, real estate becomes a very valuable asset. तो रियल एस्टेट वाले कंपनीज तो अच्छा करेंगे ही, पर रियल एस्टेट में काम आने वाले कंपनीज अच्छा करेंगे। जैसे जैसे इंडिया का इकोनॉमी ग्रो होता है, लोग चाहेंगे कि उनका घर अच्छा दिखे, तो ऑफ कोर्स उससे जो भी चीज़ें इन्वॉल्व होंगी घरों में, घरों को अच्छा रखने के लिए, चाहे वो सेरा सैनिटरी वेयर हो, चाहे वो पेंट हो, they are going to over the long run grow. पर इंडिया में जैसे कि आपको याद है मैंने बताया था कि इन्वेस्टिंग के लिए स्टॉक्स कैसे चुनते हैं, या इन जनरल अगर आप क्रिप्टो के लिए भी ढूंढ रहे हो कुछ, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है मैनेजमेंट गाइस। ये दो कंपनीज ऐसी है जिनकी मैनेजमेंट बहुत ही रिप्यूटेड है। बर्जर पेंट्स बना था 1923 में, एशियन पेंट्स बना था 1942 में। दोनों कंपनीज की जो मैनेजमेंट है that is superb. Asian Paints is predominantly run by the Adanis, Berger paint Paints is predominantly run by the Dhingras. Berger Paint के अभी सीईओ अलग हैं, पर हाउएवर अगर आप चाहें थोड़ा डिटेल में इन बिजनेसेस के बारे में जानना तो कुलदीप सिंह ढींगरा की बायोग्राफी है, वो मैंने ऑडियो बुक में सुनी है, that the story of starting Rajdoot Paints and Rajdoot Paints है, कैसे वो बर्जर पेंट्स तक पहुँचे, उनका रशिया वाला बिजनेस, पूरे पर्सनल लाइफ के इश्यूज एंड क्या क्या उन्होंने किया, क्या क्या झेला, अमृतसर में कैसे स्टार्ट हुआ, अभी कैलकाटा में क्यों है, सब चीज़ें आपको बहुत अच्छे से देखने को मिलेंगी। uh, तो कंपनीज दोनों अच्छी हैं, मैनेजमेंट्स दोनों अच्छी हैं, पर कुछ चीज़ें हमें ध्यान देनी होती है। जैसा कि मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था, तो मैं मेरा स्क्रीन शेयर पे पहले बर्जर पेंट्स खोल लेता हूँ। बर्जर पेंट्स की गाइस अगर बात करें तो इसका जो मार्केट कैप है, I know थोड़ा सा क्रॉप हो रहा है, बट uh, इसका जो मार्केट कैप है गाइस वो है 76,000 करोड़ रुपीज़। लेट मी, मैं अभी थोड़ा सा साइज़ बढ़ा लेता हूँ, इफ़ नॉट. 76,000 करोड़ रुपीज़ इसका मार्केट कैप है। पी रेशो हम ज़्यादा देखेंगे नहीं, क्योंकि अच्छी कंपनीज का पी रेशो आप कभी भी देख लो, किसी भी मार्केट के टाइम पे, किसी भी मार्केट फेज में पी रेशो अच्छी कंपनीज का हाई ही होता है, तो वो देखने का ज़्यादा मतलब बनता नहीं है, क्योंकि हम लॉन्ग रन में होल्ड करने वाले हैं। डिविडेंड यील्ड भी एक ऐसी चीज़ है जो हम ज़्यादा नहीं देखेंगे। हम देखेंगे इसका मार्केट कैप अच्छा होना चाहिए, जो इन दोनों कंपनीज में है। ये दोनों कंपनीज का जो प्रोडक्ट है बहुत ही अच्छा है, इनके डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क्स बहुत ही अच्छे हैं। इनफैक्ट पेंट मिक्सिंग मशीन्स का जो टेक्नोलॉजी है जो बर्जर के थ्रू आ रहा है, जो बर्जर आप बोलो इंडिया में पहला था, सब ऐसा एकदम सबसे आगे था वो इंट्रोड्यूस करने में, आ, परफेक्ट है, बहुत अच्छा है। तो कंपनी ओवरऑल अच्छी है, पेंट का उनका प्रोडक्ट अच्छा है। आप कहीं पे भी चले जाओ, बर्जर, बर्जर या एशियन, बर्जर या एशियन, ऐसा ही सुनने को आपको मिलता है। घर में पेंट कौन सा लगाए, बर्जर या एशियन। आर ओ सी की हम बात करेंगे गाइस। बर्जर पेंट्स पहले स्पेसिफिकली हम पकड़ लेते हैं। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, मतलब ये कंपनी की मैनेजमेंट जो वो पैसा यूज़ करते हैं या वो जो पैसा बैंक से लेते हैं उसको अच्छे से कैसे डिप्लॉय कर पा रहे हैं, कितने परसेंटेज का हम वो कंपनी को रिटर्न ला के दे रहे हैं। ये बहुत अच्छा और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है देखना, जिसमें हमें मिल रहा है 27.6% current R O C, but current हमें नहीं देखना है, करेक्ट, क्योंकि हम एक कंपनी की हिस्ट्री देखना चाहते हैं। हम देखना चाहते हैं कि आज नहीं, पिछले कितने सालों में उसने कितना लाया। तो ये अगर आपको परसेंटेज याद हो तो मैंने आपको बताया था 15% से ऊपर कंसिस्टेंटली आना चाहिए एक कंपनी अच्छी होने के लिए। रिटर्न ऑन इक्विटी भी एक बहुत अच्छा मेजर है, जो return on share holders equity, मतलब हम शेयर होल्डर होंगे तो हमारे लिए ये बिजनेस कितना अच्छा परफॉर्म कर सकता है, उसके हिसाब से आप थोड़ा सा लेमन टर्म्स में अगर आपको बताऊँ तो रिटर्न ऑन इक्विटी को आप ट्रीट कर सकते हो। बट मेन हम देखेंगे कि वो ब्रांड कितना स्ट्रॉन्ग है, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, बर्जर एशियन आपको मालूम है। They can also come in called as, as an ancillary brand to real estate business in general, but घरों को पेंट तो हर साल या हर दो साल लोग करते ही करते हैं, तो उस टाइम पे ये बिजनेस इन जनरल मेरे हिसाब से तो ग्रो होने वाले बिजनेस है अगर केमिकल फील्ड में देखा जाए तो। तो R O C 27.6% current है। अगर मैं, अगर मैं नीचे चला जाऊँ, ये बर्जर पेंट गाइस इंडिया में सेकंड लार्जेस्ट पेंट बिजनेस है, first largest, largest is Asian Paints. इसके बाद तीसरा जो आता है वो नेरोलैक आता है। नेरोलैक बर्जर पेंट्स के आधे मार्केट कैप पे है। एंड यही सेम चीज़ आप देखोगे यहाँ पे, जो हम अगर एशियन पेंट्स की बात करें तो एशियन पेंट्स 2,70,000 करोड़ का है, बर्जर पेंट्स 75,000 करोड़ का है, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। नेरोलैक गाइस जहाँ तक बात है वो 30,000 करोड़ का है, तो हाफ, हाफ हो जाता है। पर यही आपने नेरोलैक सुना होगा, नेरोलैक राइट, और बर्जर और एशियन। बर्जर पेंट्स में जहाँ तक हम अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो वो देखना है और हमें नेट प्रॉफिट देखना है, kind of net profit percentage देखना है। एंड अगर आप नेट प्रॉफिट नहीं देखना चाहते, क्योंकि नेट प्रॉफिट कभी-कभी ऊपर नीचे किया जा सकता है ट्रिकी अकाउंटिंग से, तो नेट प्रॉफिट की, नेट प्रॉफिट की जगह आप उनका रेवेन्यू ग्रोथ देखो। तो पहले एक काम करते हैं, हम R O C net profit continue करते हैं, उसके बाद आर ओ सी पे जाते हैं। तो अगर इनकी हम सेल्स देखें गाइस, तो ईयर ऑन ईयर इनका सेल्स ग्रोथ जो आ रहा है वो 2018 से अगर हम देखें तो सोलह परसेंट, मतलब ये तो क्वार्ट-, ये क्वार्टरली रिजल्ट है। I want, all right, I did want annual result, but either ways quarter on quarter सोलह अठारह सोलह अठारह, तो अगर आप पकड़ लो, अब जो ओवरऑल रन रेट आ रहा है वो अच्छा आ रहा है। कहाँ इनको धक्का लगा है बहुत ही ज़्यादा खतरनाक, वो लगा है ऑफकोर्स 2020 में, which does not make sense कि हम उसको ज़्यादा गिने। बट अगर हम इन जनरल इनका, अभी मैं आपको uh, ईयर ऑन ईयर दिखाऊं तो मार्च 2009 में 16.8%, 2010 में 16.4%, ये ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू में ग्रोथ है। 2011 में 23%, 2012 में 25%, 2013 में 13%, 2014 में 15%, 2015 में 11%, 2016 में 1.2%, हम्म, अ, 2017 में 8% ऑलमोस्ट, अ, 2018 में 13%, 2019 में 17%, 2020 में 5%। Not bad but not good but not bad to be honest. अगर स्टॉक प्राइस की बात की जाए तो इन्होंने 10 साल में जो कैगर दिया है 37% का कैगर दिया है, और हम लोग बात कर रहे हैं क्रिप्टो में, बट बर्जर जैसे स्टॉक हमको 37% का कैगर दे रहे हैं over a period of 10 years guys, very very important. और अगर इनकी कंपाउंडेड प्रॉफिट की ग्रोथ देखी जाए तो 10 साल का जो इनका प्रॉफिट का ग्रोथ है कंपाउंडेड वो 19% का कैगर दे रहा है और 5 साल में 20% का कैगर दे रहा है। प्रॉफिट अभी के लिए हम इग्नोर कर देते हैं क्योंकि प्रॉफिट फिर भी ऊपर नीचे किया जा सकता है, बट रेवेन्यू ऊपर नीचे नहीं किया जा सकता, राइट। रेवेन्यू मीन जितना आपने सेल्स किया है। अ, अगर इसमें मैं हम रेशोज़ में आ जाएं और रेशोज़ में हम हमारा जो फेवरेट रेशो है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, क्योंकि फाइनली ये बिजनेस पैसा कैसे यूज़ करता है वो सब, सबसे ज़रूरी चीज़ हो जाती है हम लोगों के लिए। तो अगर मैं आर ओ सी ई वाले रेशो में आ जाऊँ गाइस, तो मार्च 2009 में 21%, 2010 में 24%, 2011 में 25%, हमको कितना चाहिए था मिनिमम 15%, 2012 में 26%, 2013 में 25, 24, 25, 2016 में 30, 2017 में 31, 2018 में 29, 2019 में 27 और वेट फॉर इट 2020 में 28% का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। मतलब ये लोग जानते हैं पैसे को कैसे यूज़ करना है। तो Berger in my opinion great great company. Of course आप पैसा डाल रहे हैं तो अपना रिसर्च कीजिए। This is not financial advice, this is strictly educational advice. Asian Paints की जहाँ तक बात करें, uh, 2,70,000 करोड़ की ये कंपनी है। इसका आर ओ सी ई जो करंट चल रहा है 35% पे चल रहा है। अगर हम एशियन पेंट्स की बात करें, इसमें एक ये आप अगर देखो, आप नोटिस करोगे तो, अ, जो ओवरऑल डेट है, अच्छे कंपनीज में जो डेट है वो हमेशा कंपैरेटिवली कम होता है as compare to other companies. जो एशियन में आपको देखने को मिल रहा है companies almost debt free. I think उनका जो करंट डेट होगा वो मैंने अभी नंबर देखा नहीं है, but usually it makes sense कि अगर किसी कंपनी के पास डेट है तो उनका जो नेट करंट एसेट्स हैं, अभी करंट एसेट में आप यूजुअली ऐसी चीज़ आती है जो उस क्वार्टर में लिक्विडेट की जा सके, एज इन यूजुअली आप देख लो कैश, फॉर अगर ईजी कंपैरिजन करना है तो कैश देख लो, उनके पास जो नेट कैश होल्डिंग्स हैं उसके अगेंस्ट उनके पास डेट कितना है और उसका परसेंटेज आप निकाल लो, तो वो क्या आना चाहिए। रिटर्न ऑन इक्विटी का इनका अच्छा रहा है, 26% रिटर्न ऑन इक्विटी इनकी यूजुअली रही है। डिविडेंड हम छोड़ देते हैं क्योंकि जब स्टॉक प्राइस गिरता है तो डिविडेंड ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। इनके अगर हम सेल्स का ग्रोथ देखें गाइस, तो इनका भी सेल्स का ग्रोथ बर्जर वाला ही ट्रेंड फॉलो कर रहा है। अ, 2010 से स्टार्ट करें तो 22%, 2011 में 15%, 12 में 24%, 13 में 13.5%, 14 में 16%, तो एक रेवेन्यू ग्रोथ हमें ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। But we have to also make a note कि ये 2,70,000 करोड़ की कंपनी है, ये हर साल 20% से कैसे ग्रो करेगी।
वो भी दो तीन चीज़ें हमें देखनी है। तो मे बी मे बी आने वाले पंद्रह साल में एशियन पेंट्स उतना बड़ा कैगर ना दे, जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगर हम बर्जर पेंट्स की बात कर रहे थे तो बर्जर पेंट्स हमें दस साल का स्टॉक प्राइस का कैगर दे रहा है थर्टी सेवन परसेंट का, मतलब थर्टी सेवन परसेंट एवरेज हर साल आपका पैसा बढ़ा है, विच इज़ बूम। क्योंकि आप रूल ऑफ सेवेंटी टू अगर लगाओ, सेवेंटी टू को मैं थर्टी सेवन से डिवाइड करूं, उसको थर्टी फाइव अगर पकड़ लें, तो हर आप सेवन, सॉरी, सेवेंटी फाइव को अगर आप थ्री पॉइंट फाइव से डिवाइड करें तो लेट्स डिवाइड इट ऑलमोस्ट दो साल से थोड़ा ज़्यादा में आपका पैसा डबल होने का चांस है। So that's pretty staggering right. दो साल से थोड़ा ज़्यादा आपको लगेगा आपका पैसा डबल होने में। uh, अगर हम एशियन पेंट्स का मेन हमारा जो रेशो है जो पंद्रह परसेंट से ऊपर होना चाहिए आर ओ सी ई, वहाँ पे आपको अभी धक्के पड़ेंगे असली। मार्च दो हज़ार दस में सत्तर परसेंट, दो हज़ार ग्यारह में साठ परसेंट, दो हज़ार बारह में तिरपन परसेंट, दो हज़ार तेरह में पचास परसेंट, चौदह में forty seven percent, forty five percent, forty four percent, forty percent, thirty seven percent, thirty four percent, thirty four percent, thirty five percent. मतलब क्या है इसका? मतलब ऐसा है कि एशियन पेंट्स ने जब भी किसी प्रोजेक्ट में पैसा डाला है उन्होंने इतना रिटर्न जनरेट किया है। इसका फ़ायदा आपको बिजनेस पता है कितना स्ट्रांग है। ये नंबर्स कुछ आप देखकर बिजनेस सिलेक्ट कर सकते हो। ये दो ये दो तीन चीज़ें हैं जो मैं देखता हूँ यूजुअली अगर कोई बिजनेस को आ, मुझे किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करना है। एंड ऑफ कोर्स जो उनकी मैनेजमेंट है वो कितनी ऑनेस्ट है, कितनी आ, कितनी स्ट्रेट फॉरवर्ड है अपने काम में, कितने ट्रांसपेरेंट है अपने लोगों के प्रति और अपने कस्टमर्स के प्रति, आ, उनका मार्केट में फुट होल्ड कैसा है, उस बिज़नेस में अगर कोई नया आ जाए तो कितना मुश्किल होगा एंटर करना, और ये रेशियोज देखे जाते हैं, sales growth, R O C E mainly and R O E, ये तीन मैं देखता हूँ। इसमें ऑफकोर्स बाकी सब लोगों के और भी फंडे हैं एंड uh, मेरे से बहुत बेहतर इन्वेस्टर्स और बहुत पुराने इन्वेस्टर्स हैं uh, जिनके शायद थोड़ा सा फंडा और होगा, बट मैं मेरे मेरे लिए ठीक है। मतलब मैं कुछ ऐसा इतना ज़्यादा सारा दिन बैठ के पढ़ाई तो कर नहीं सकता, तो this is what I use. इसमें आपके कोई क्वेश्चंस हो तो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट्स में आप बता देना। आई नो कैन बी थोड़ा सा अलग एंड एंड uh, अगर आप बिल्कुल नए हो एंड आपको ये रेशोज़ क्या होते हैं वो पता नहीं है तो शायद थोड़ा सा ग्रास्प करने में मुश्किल हो सके, बट सिंपल है। आर ओ सी ई अगर आप गूगल या यूट्यूब पे ढूंढेंगे आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस मिल जाएंगे। तो this is Shivam guys signing off and I will see you guys next in the next video, mostly crypto के ऊपर। तब तब तक के लिए गाइज चाओ चाओ।